दोस्तों, अगर आप गणित को बेहतर ढंग से सीखना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको चिन्हों का नियम पढ़ना होगा, यानी चिन्ह का प्रयोग कैसे किया जाता है, कहाँ पर प्लस का चिन्ह लगाया जाता है और कहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाया जाता है। तो दोस्तों, स्वागत है आपका कर्म स्टडी पर। इस वीडियो में सीखने वाले हैं चिन्हों का नियम कैसे अप्लाई करते हैं। तो बिल्कुल ध्यान से कंप्लीट वीडियो को देखिएगा, नॉलेजफुल वीडियो है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार आगे भी बेहतर कंटेंट के लिए। तो दोस्तों, हम नियम सीखते हैं, चिन्हों का नियम है। तो नियम क्या है दोस्तों, अगर आप माइनस में गुणा करते हैं माइनस से तो प्लस का चिन्ह लगाया जाता है। अगर प्लस में गुणा करते हैं माइनस से तो माइनस होता है। ठीक है दोस्तों, अगर माइनस गुणे प्लस करते हैं यानी माइनस में गुणा करते हैं प्लस से तो भी दोस्तों माइनस हो जाएगा। अगर प्लस गुणे प्लस करते हैं तो प्लस हो जाएगा। फिर से समझिए, अगर माइनस के चिन्ह में गुणा करते हैं माइनस के चिन्ह से तो प्लस का चिन्ह हो जाएगा। अगर प्लस के चिन्ह में गुणा करते हैं माइनस के चिन्ह से तो माइनस का चिन्ह हो जाएगा। अगर माइनस गुणे प्लस करते हैं तो माइनस हो जाएगा। अगर प्लस गुणे प्लस करते हैं तो प्लस हो जाएगा। इसे हम उदाहरण से समझते हैं। जैसे माइनस पाँच में गुणा करते हैं माइनस तीन से, तो दोस्तों चिन्ह का गुणा चिन्ह के साथ होता है, संख्या का गुणा संख्या के साथ होता है। तो माइनस गुणे माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस हो जाएगा और पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा। अगर दोस्तों कोई भी संख्या जैसे हम लिख देते हैं पाँच, ठीक है, इसके आगे कुछ भी नहीं है तो प्लस का चिन्ह छुपा हुआ रहता है। जैसे यहाँ पर अगर हम माइनस गुणे माइनस करेंगे तो प्लस हो जाएगा। यहाँ हम प्लस का पंद्रह ना लिख करके पंद्रह लिखेंगे क्योंकि पंद्रह के आगे प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है। दूसरा एग्जाम्पल है दोस्तों, जैसे प्लस पाँच गुणे माइनस दो, यानी अगर कहीं पर लिखा है पाँच गुणे माइनस दो तो इसका मतलब होगा पाँच के आगे प्लस का चिन्ह है और प्लस गुणे माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, तो प्लस गुणे माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो माइनस लगा देंगे, यानी चिन्ह का गुणा चिन्ह के साथ होगा और संख्या का गुणा संख्या के साथ होगा। और पाँच दूना क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। ठीक है, यानी प्लस गुणे माइनस क्या होगा, माइनस हो जाएगा, पाँच दूना क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। जैसे यहाँ पर है दोस्तों माइनस चार गुणे तीन रहे या प्लस तीन रहे, क्योंकि तीन के आगे प्लस का चिन्ह छुपा हुआ रहता है, तो माइनस गुणे प्लस, ठीक है, माइनस गुणे प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए माइनस गुणे प्लस क्या होता है, तो माइनस होता है, तो माइनस हो जाएगा और चार तिहाई क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह हो जाएगा। चाहे इसको इस तरीके से लिखें या माइनस चार गुणे जैसे तीन लिखा गया है तब भी क्या हो जाएगा, माइनस गुणे तीन के आगे कौन सा चिन्ह छुपा हुआ है, तो प्लस छुपा हुआ है, तो माइनस गुणे प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और चार तिहाई बारह हो जाएगा। ठीक है, जैसे कोई भी संख्या है इसके आगे प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है, एक है तो एक के आगे भी प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है, ठीक है। अब अगला एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे प्लस गुणे प्लस, ठीक है, तीन के आगे कौन सा चिन्ह है, प्लस है, तो प्लस का गुणा दो के आगे चिन्ह कौन सा है, प्लस है, तो प्लस गुणे प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस हो जाएगा, और प्लस लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और तीन दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, छः हो जाएगा, ठीक है। जैसे तीन गुणे दो करेंगे तो तीन दूना क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, तीन के आगे प्लस है और दो के आगे प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है तो यहाँ भी प्लस का चिन्ह हो जाएगा। इसे आप आसानी से समझ गए होंगे। इस चारों कॉन्सेप्ट को आप एकदम ध्यान से नोट कर लीजिए और सीख जाइए। सीखना क्या है, अगर माइनस गुणे माइनस करते हैं तो प्लस हो जाता है, प्लस गुणे माइनस माइनस होता है, माइनस गुणे प्लस माइनस होता है, प्लस गुणे प्लस क्या होता है दोस्तों, प्लस होता है। अगला नियम जो है उसको हम उदाहरण के साथ समझेंगे। जैसे दोस्तों माइनस तीन में से माइनस पाँच को घटाना है, ठीक है, क्या करना है तो माइनस तीन में से माइनस पाँच को घटाना है, तो आप क्या करेंगे दोस्तों, माइनस माइनस होता है प्लस, ठीक है, देखिए माइनस माइनस क्या होता है, माइनस गुणे माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो प्लस केवल दोस्तों क्या हो जाएंगी, संख्याएं प्लस हो जाएंगी, ठीक है। माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा, प्लस केवल संख्याएं होंगी, तो तीन में पाँच को जोड़ेंगे आठ हो जाएगा, और यहाँ पर बड़ी संख्या क्या है तो पाँच है, पाँच के आगे चिन्ह कौन सा है, माइनस का चिन्ह है, तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, प्लस केवल संख्याएं होंगी, तो तीन में पाँच को जोड़ देंगे आठ हो जाएगा, बड़ी संख्या के आगे जो चिन्ह होगा वही लगा देंगे तो माइनस आठ हो जाएगा, यानी माइनस तीन माइनस पाँच क्या हो जाएगा, तो तीन और पाँच को जोड़ देंगे तो आठ हो जाएगा, बड़ी संख्या के आगे का जो चिन्ह है वह लगा देंगे तो माइनस आठ हो जाएगा। जैसे दोस्तों तीन माइनस छः क्या होगा, तो तीन के आगे कौन सा चिन्ह छुपा हुआ है, प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है, तो प्लस माइनस, ठीक है, देखिए प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, ठीक है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस होगा, माइनस क्या होगा, संख्या होगा, ध्यान रखिएगा प्लस माइनस क्या होता है, चिन्ह नहीं माइनस करना है, प्लस माइनस क्या होता है तो माइनस होता है, माइनस क्या हो जाएगा, केवल संख्या हो जाएगा। तो बड़ा क्या है, छः, छः में से तीन घटा देंगे, ध्यान से समझिएगा, प्लस माइनस क्या होता है तो माइनस होता है, माइनस क्या होगा, केवल संख्या होगा, तो यहाँ बड़ी संख्या क्या है, छः, छः में से तीन को घटा देंगे तो तीन हो जाएगा, और बड़ी संख्या के आगे का जो चिन्ह होगा वही चिन्ह यहाँ पर लगा देंगे, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस होगा। माइनस कैसे होगा, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या माइनस हो जाएगा, तो छः में से तीन घटाएंगे तीन हो जाएगा, और बड़ी संख्या के आगे का चिन्ह माइनस का है तो माइनस तीन हो जाएगा, ठीक है। देखिए माइनस और प्लस क्या होता है दोस्तों, तो माइनस प्लस क्या होता है, माइनस गुणे प्लस क्या होता है, माइनस होता है, यानी माइनस और प्लस क्या होगा तो माइनस होगा। माइनस क्या होगा, माइनस और प्लस क्या होगा, माइनस होगा, और माइनस क्या होगा, बड़ी वाली में से छोटी संख्या माइनस हो जाएगा, यानी पंद्रह में से चार घटाएंगे ग्यारह हो जाएगा। बड़ी संख्या के आगे का चिन्ह क्या है, प्लस का चिन्ह है, तो ग्यारह के आगे प्लस का चिन्ह लिखे या ना लिखे, प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है। तो माइनस प्लस क्या होगा, माइनस होगा। माइनस कैसे होगा, हमेशा बड़ी वाली संख्या में से छोटी वाली संख्या माइनस होगा। तो पंद्रह में से चार घटा देंगे ग्यारह हो जाएगा, और बड़ी संख्या के आगे का चिन्ह लगा देंगे तो ग्यारह है, ग्यारह के आगे चिन्ह प्लस का लगाएं या ना लगाएं क्योंकि प्लस का चिन्ह छुपा हुआ है। आगे है दोस्तों माइनस प्लस, तो माइनस प्लस क्या होता है दोस्तों, आप कहेंगे माइनस प्लस माइनस होता है, ठीक है। देखिए माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है। माइनस क्या होगा तो दोस्तों बड़ी में से छोटी संख्या माइनस हो जाएगा। तो बड़ी संख्या क्या होगा, माइनस प्लस माइनस होगा। माइनस चिन्ह नहीं लगाएंगे हम, केवल संख्या में से माइनस कर देंगे। तो बड़ी संख्या क्या है, छः है, तो छः में से तीन घटाएंगे तीन हो जाएगा, और बड़ी संख्या के आगे का चिन्ह क्या है, माइनस है, तो माइनस तीन, यही क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा। बिल्कुल आसानी से आप समझ गए होंगे। उम्मीद करते हैं यह पूरा कॉन्सेप्ट आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। एक बार हम दोहरा देते हैं, माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा। ध्यान रखिएगा, माइनस माइनस क्या होगा तो प्लस होगा, माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा। प्लस केवल संख्याएं होंगी, ठीक है। तो तीन में पाँच को जोड़ देंगे आठ हो जाएगा, और बड़ी संख्या के आगे का जो चिन्ह होगा वह चिन्ह लगा देंगे। प्लस माइनस क्या होगा दोस्तों, तो माइनस होगा। माइनस क्या होगा, बड़ी में से छोटी संख्या, तो बड़ी संख्या क्या है छः, छः में से तीन घटाएंगे तीन आएगा, और बड़ी संख्या के आगे का जो चिन्ह होगा वह लगा देंगे तो माइनस तीन हो जाएगा। माइनस प्लस क्या होगा दोस्तों, तो माइनस प्लस होगा माइनस, ठीक है। माइनस प्लस क्या होगा तो दोस्तों माइनस होगा। माइनस क्या होगा, केवल संख्या माइनस होगा, चिन्ह माइनस का नहीं लगाएंगे, केवल संख्या माइनस होगा। तो पंद्रह में से चार घटा देंगे ग्यारह हो जाएगा, और ग्यारह के आगे कौन सा चिन्ह लगेगा, तो प्लस का लगेगा, क्योंकि बड़ी में से छोटी संख्या घटाएंगे और बड़ी के आगे का चिन्ह लगाएंगे तो बड़ी के आगे का चिन्ह क्या है, प्लस है, तो इसलिए क्या हो जाएगा प्लस का ग्यारह, और प्लस लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। माइनस प्लस क्या होता है दोस्तों, तो माइनस होता है। माइनस केवल संख्या होता है, चिन्ह नहीं होता है माइनस, ध्यान रखिएगा। माइनस प्लस क्या होता है, तो माइनस होता है, केवल संख्या को हम माइनस कर देंगे। तो छः में से तीन घटाएंगे तीन हो जाएगा, और बड़ी संख्या के आगे का जो चिन्ह होगा वह चिन्ह लगाएंगे, ठीक है। बिल्कुल आसानी से इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। तो दोस्तों आप माइनस पाँच प्लस बारह क्या होगा, इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो, नॉलेज अच्छा मिला हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, और इस पूरे कॉन्सेप्ट को कहीं पर कॉपी में नोट करके लिख लीजिए।
और इसको ध्यान से समझ लीजिए, आसानी से आप गणित को सीख जाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा इसी प्रकार नॉलेजफुल कंटेंट के लिए। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।